Hey everyone, welcome back again. So guys, आज मैं आपको COUNSELLING DOCUMENTS के बारे में तो बताने वाली हूँ, बट उसके पहले मैं एक और इम्पोर्टेंट बात आपसे करना चाहती हूँ। जो भी बच्चे COUNSELLING के टाइम पे जानना चाहते हैं कि उन्हें कौन सा लेना चाहिए कॉलेज और कौन सा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आपको एक फॉर्म आएगा जिसमें शीट्स में दिखेगा कि कौन से कॉलेज में शीट्स बची हुई हैं और कौन से कॉलेज की सीट्स जा चुकी हैं। तो वो चीज़ें मैं हर दिन लाइव आके आपसे शेयर करूँगी जब से आपकी COUNSELLING स्टार्ट होगी और जब तक आपकी COUNSELLING एंड नहीं हो जाएगी। हर दिन मैं आपके सारे जो भी शीट्स आएंगी उन शीट्स के साथ मैं आपको ये शेयर करूँगी कि आपकी जितनी रैंक है उसके अकॉर्डिंग आपको कौन सा कॉलेज लेना चाहिए और कौन सा कॉलेज नहीं लेना चाहिए। सो, इसलिए अगर आप चैनल पे न्यू हैं, आप ये वीडियो देख रहे हो, तो अगर आप चाहें तो आप वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जो अपडेट्स मैं आपको देना चाहती हूँ वो मिस ना हो। अब हम बात कर लेते हैं COUNSELLING DOCUMENTS की, तो स्टार्ट करते हैं। COUNSELLING DOCUMENTS में सबसे फर्स्ट जो डॉक्यूमेंट्स है आपकी वो लगेगी फ़ोटोग्राफ्स। दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगेंगी और four stamp size. Stamp size का मतलब आप समझ रहे होंगे जो कि पोस्ट ऑफिस में जितनी छोटी स्टाम्प्स मिलती हैं उतनी बड़ी फ़ोटोज़ भी आपकी बनती है, तो चार वो फ़ोटोज़ चाहिए। उसके बाद attested copy of tenth class marksheet, tenth class का मार्कशीट चाहिए। उसके बाद attested copy of tenth class certificate, tenth का सर्टिफिकेट चाहिए। ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स अगर आपका है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो बी डेस के लिए पी सी एम कोई ज़रूरी नहीं है। पी सी एम ज़रूरी है बी एफ टेक के लिए। अगर आप बी डेस में हो, आपका कोई भी है तो कोई इशू नहीं है, तो उसको चाहिए। उसके बाद है ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट। उसके बाद attested copy of graduation degree certificate. जो बच्चे मास्टर्स में हैं, जिन्होंने मास्टर का एग्ज़ाम दिया है, उनको ग्रेजुएशन और डिग्री सर्टिफिकेट भी साथ में देने हैं। फिर उसके बाद marksheet of graduation degree certificate for masters, यानी कि एक आपको मार्कशीट देनी है और एक सर्टिफिकेट देना है ग्रेजुएशन के लिए भी। उसके बाद attested copy of SC certificate. अब आप ये सोच रहे होंगे कि येस नो येस नो क्यों लिखा हुआ है, तो गाइज़ ये मेरा डॉक्यूमेंट है, जब मैंने COUNSELLING दिया था तो ये डॉक्यूमेंट्स मैंने शेयर किए थे, तो वेरिफिकेशन के बाद ये लिख के आया था कि क्या मैंने दिया है और क्या नहीं दिया है, तो वही येस और नो लिखा हुआ है, तो उससे आप कंफ्यूज ना हो। तो है एस सी सर्टिफिकेट, मैं जनरल थी, मेरा एस सी कोई सर्टिफिकेट नहीं था इसलिए नो। एस टी सर्टिफिकेट, उसका भी कोई सर्टिफिकेट नहीं था। पी डब्ल्यू डी हैं आप तो उसका सर्टिफिकेट लगता है, उसका भी मेरा कोई सर्टिफिकेट नहीं था, बट अगर आपके केस में है तो आप लगा सकते हो। ओ बी सी वालों का सर्टिफिकेट। उसके बाद है ट्वेल्थ क्लास का स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, ये सिर्फ उनके लिए ज़रूरी है जो डोमिसाइल सीट पे अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि अपने लोकेलिटी में चाहते हैं कि उनको सेंटर मिल जाए, तो उन्हें स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा। For candidate seeking provisional admission annexures, मैंने बताया था आपको कि आपको एनेक्सर्स भी देने होंगे जो आपको मेल पे आएगा, तो एनेक्सर भी देने हैं, वो आप पे डिपेंड करता है कि कौन सा आप पे मैच करेगा। मैच करेगा इन द सेंस, जैसे कि मैं जनरल थी तो मैं S C S T certificate नहीं दूंगी, ठीक है, तो वैसे ही एनेक्सर्स भी होते हैं जो कि कुछ आपके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं, कुछ नहीं होते हैं, तो वो चीज़ है। फिर है medical fitness certificate in prescribe format. जो आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट होगा वो प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में होना चाहिए। अभी आपको M B B S doctor की सिग्नेचर चाहिए उस पर। उसके बाद एनेक्सर है टू, जो कि एंटी रैगिंग का है, यानी कि आप रैगिंग नहीं करोगे, इसका एक एनेक्सर आपको पहले से साइन करना होगा। उसके बाद undertaking regarding certificates refund annexure. Refund का मैंने आपको बताया था कि रिफंड तभी होता है अगर आपने सीट चूज़ ना की हो। अगर आपने सीट चूज़ कर ली है उसके बाद आप कॉलेज नहीं जा रहे हो तो यहाँ पे आपको कोई भी रिफ़ंड नहीं होगा। नाइन थाउजेंड और समथिंग टेन थाउजेंड रुपीज़ आपको रिफ़ंड होगा, बाकी अमाउंट रिफ़ंड नहीं होगा। उसके बाद है authorisation letter in case candidate is not attending counselling in पर। बहुत सा केस हो सकता है जिसमें जो बच्चा है वो COUNSELLING अटेंड नहीं करेगा, तो अगर आप COUNSELLING अटेंड नहीं कर रहे हो तो उसका भी लेटर आपको देना पड़ेगा। Certificate from the prescribed authority showing that he she belongs to economically weaker section, यानी कि वीकर सेक्शन ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट वो भी चाहिए। तो आई होप मैंने आपको सारे डॉक्यूमेंट्स क्लियरली बता दिए हैं कि आपको क्या लगने वाला है, इसके अकॉर्डिंग आप सब कुछ देख सकते हैं। बाकी जो कास्ट सर्टिफिकेट्स है उसका फिर फॉर्म्स का मैंने लास्ट वीडियो में आपको बता दिया था कि कैसे आपके फॉर्म्स दिखने चाहिए जो कि कास्ट सर्टिफिकेट हैं, तो आप लोग ट्राई कीजिए कि वैसा ही आपका फॉर्म दिखे, अदरवाइज़ वो एक्सेप्ट नहीं होता है। तो आई होप सो कि आपको COUNSELLING के सारे डॉक्यूमेंट्स क्लियर हो गए होंगे। और अग, मैंने आप मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा देती हूँ, अगर आपको COUNSELLING के टाइम में सीट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो लाइव ज्वाइन करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.